नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel R K Yojana पर। pension से जुड़ा हुआ latestnews, ताज़ा अपडेट एक बार फिर से आप सभी दिव्यांग, विधवा, वृद्धावस्था और कुष्ठ अवस्था पेंशन धारकों के लिए लेकर हाजिर हो चुके हैं। यदि इन सभी pension में से आपकी भी कोई भी एक pension बनी हुई है और आप भी सरकार से pension का लाभ लेते हैं, आपके बैंक खाते में भी pension राशि सरकार द्वारा ट्रांसफ़र की जाती है, तो आज की यह जानकारी आपके लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण होने वाली है। जैसे कि आप नोटिफिकेशन में देख रहे हैं, पेंशन धारकों के लिए यह एक बड़ी खबर है। सरकार ने केवल इन लोगों के तीन हज़ार रुपये, चार हज़ार पाँच सौ रुपये बैंक खातों में pension के ट्रांसफ़र किए गए हैं। दोस्तों, यहाँ पर यह लाभ सभी को नहीं दिया गया है। जी हाँ दोस्तों, ये pension का लाभ सभी को नहीं दिया गया है। कुछ ही ऐसे पेंशन धारक हैं जिनको यह लाभ दिया गया है और बहुत से ऐसे पेंशन धारक हैं जिनको अभी भी ये pension का लाभ नहीं पहुंच पाया है, उनके बैंक खाते में ये pension राशि ट्रांसफ़र नहीं की गई है। तो दोस्तों, क्या कार्य यहाँ पर आपको करना होगा और किन लोगों के बैंक खाते में ये pension राशि ट्रांसफ़र की गई है, किन लोगों के बैंक खाते में ट्रांसफ़र नहीं की गई है, ये सभी जानकारी pension से जुड़ी हुई आज आप इस वीडियो के माध्यम से जानने वाले हैं। वीडियो की शुरुआत करने से पहले हमारा आपसे एक निवेदन है, यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। साथ ही दोस्तों बेल आइकन के बटन को प्रेस करना ना भूलें ताकि जो हमारे वीडियो का नोटिफिकेशन है वह सबसे पहले आपको प्राप्त हो और आप सबसे पहले ही उसका लाभ उठा सके। चलिए दोस्तों, वीडियो की शुरुआत कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, आप किसी भी राज्य के पेंशन धारक हो सकते हैं। हरियाणा, पंजाब, गुजरात, महाराष्ट्र, कर्नाटका, उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश, किसी भी राज्य के सभी राज्य में pension अलग-अलग करके दी जा रही है। जैसे आप जानते हैं, उत्तर प्रदेश में तीन हज़ार रुपये pension राशि दी जाती है और उत्तराखंड में एक हज़ार पाँच सौ रुपये की pension के हिसाब से जो तीन महीने किस्त हो जाती है वह चार हज़ार पाँच सौ रुपये सभी दिव्यांग, विधवा, वृद्धावस्था और कुष्ठावस्था pension जो ये है बैंक खातों में ट्रांसफ़र की जाती है। इसी प्रकार से अन्य राज्यों में आठ सौ पचास रुपये से लगाकर एक हज़ार सात सौ पचास, एक हज़ार सात सौ रुपये की pension दी जाती है। अब जैसे यहाँ पर अन्य राज्य हैं, अठारह सौ रुपये pension दी जा रही है। इससे अलावा और अन्य राज्य हैं जिसमें दो हज़ार pension दी जाती है और यहाँ पर दो हज़ार पाँच सौ रुपये भी दिए जाते हैं। कुछ ऐसे राज्य हैं जिनमें दो हज़ार आठ सौ रुपये भी pension दी जा रही है। ये डिपेंड करता है कि आप किस राज्य में रहते हैं और आपको किस राज्य के हिसाब से कितनी pension राशि दी जा रही है। बहुत से ऐसे राज्य हैं जिनमें pension को ट्रांसफ़र कर दिया गया है। हालांकि अभी भी बहुत ज़्यादा ऐसे राज्य बचे हुए हैं जिनमें pension को अभी तक ट्रांसफ़र नहीं किया गया है। हम बात कर रहे हैं पेंशन योजना के बारे में। तो दोस्तों, आप जिस राज्य में रहते हैं, आपके राज्य सरकार द्वारा, उसके बाद सेंट्रल गवर्नमेंट यानी कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की केंद्र सरकार, दोनों को मिलाकर ही आपके बैंक खाते तक pension को ट्रांसफ़र किया जाता है। यानी कि मान लीजिए आपके राज्य में पंद्रह सौ रुपये दिए जाते हैं, तो दोस्तों इसमें बारह सौ रुपये तो हो जाते हैं राज्य सरकार के और तीन सौ रुपये हो जाते हैं केंद्र सरकार के। तो दोस्तों दोनों को मिलाकर आपकी pension पंद्रह सौ रुपये हो जाती है। तो इसी के हिसाब से ये आपके बैंक खाते में ट्रांसफ़र पहुंचाई जाती है, ट्रांसफ़र की जाती है। अब सबसे पहले बात करते हैं कि किस राज्य में pension को ट्रांसफ़र कर दिया गया है और किस राज्य की pension अभी ट्रांसफ़र नहीं की गई है और किस राज्य में pension को फ़िलहाल ट्रांसफ़र किया जा रहा है। ये सभी जानकारी अब आप जान पाएंगे। यहाँ पर दोस्तों आप ये देख रहे हैं, ये उस राज्य का स्क्रीनशॉट है जिस राज्य में pension को ट्रांसफ़र कर दिया गया है। सबसे पहले दोस्तों यहाँ पर छः तारीख में pension को ट्रांसफ़र किया गया था अप्रैल से जून तक की। यहाँ पर ये ओल्ड एज पेंशन धारकों को लाभ दिया गया है, यानी कि यहाँ पर आप देख सकते हैं छः जुलाई से लगाकर चौदह सितंबर तक pension ट्रांसफ़र किया गया है, यानी कि अप्रैल से जून तक की pension को दिव्यांग, विधवा, वृद्धावस्था और कुष्ठ अवस्था पेंशन धारकों को यह लाभ दिया गया है। अब आप यहाँ से देखिए तीन अक्टूबर से लगाकर और सात अक्टूबर तक, यानी कि यहाँ से लिखा है जुलाई तक की, जुलाई से सितंबर तक की जो pension है वह ट्रांसफ़र कर दी गई है। यहाँ पर आप देख सकते हैं डिसेबिलिटी pension है, widow pension है, ओल्ड एज पेंशन है। तो दोस्तों इन पेंशन धारकों को यह लाभ दिया गया है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि किस ज़िले में कितनी पेंशन ट्रांसफ़र की गई है और किन, यानी कि कितने जो पेंशन धारक हैं उन्हें लाभ दिया गया है। सबसे पहले यहाँ आप सात अक्टूबर में देख सकते हैं, यहाँ पर आप ये देख रहे हैं कि सत्रह हज़ार सात सौ चौरानवे पेंशन धारक थे यहाँ पर डिसेबिलिटी के, उन्हें लाभ दिया गया है। उसके बाद सात सात अक्टूबर में फिर से पेंशन ट्रांसफ़र की गई थी, तो ये लाभ उन्हें, यानी कि जो विधवा महिला है, प्रत्येकता महिला है, उनको ये लाभ दिया गया है। फिर छः अक्टूबर में पेंशन ट्रांसफ़र की गई थी यहाँ पर इकतीस हज़ार एक सौ अट्ठानवे, ये दोस्तों वृद्धावस्था पेंशन धारक हैं, इन्हें ये लाभ दिया गया है। अब यहाँ पर आप छः तारीख में आप ये भी देख लीजिए, यहाँ पर है चार हज़ार पिछहत्तर पेंशन डिसेबिलिटी के, उन्हें ये लाभ दिया गया है। इसी प्रकार से दोस्तों यहाँ पर आप ये देख लीजिए, इन व्यक्तियों को पेंशन का लाभ दिया गया है। किस जिले में कितनी पेंशन ट्रांसफ़र की गई है, यहाँ पर आप जिलों का नाम भी देख सकते हैं। अब ये किस राज्य में पेंशन ट्रांसफ़र की गई है, तो दोस्तों आप यहाँ पर ये समझिए, यहाँ पर दोस्तों लिखा है सामाजिक यानी कि समाज कल्याण विभाग उत्तराखंड। जी उत्तराखंड के राज्य के जितने भी पेंशन धारक हैं, वृद्धावस्था, दिव्यांग, विधवा, कुष्ठ अवस्था, उन्हें यह लाभ पेंशन का दिया जा चुका है। जैसे दोस्तों हमने आपको बताया इस राज्य में पंद्रह सौ रुपये पेंशन दी जाती है, तो तीन महीने की पेंशन आपकी सीधी हो जाती है चार हज़ार पाँच सौ रुपये। यानी कि आप ये कह सकते हैं दिव्यांग, विधवा, वृद्धावस्था और कुष्ठ अवस्था पेंशन धारकों को चार हज़ार पाँच सौ रुपये pension दी जा रही है, उनके बैंक खाते में ये लाभ ट्रांसफ़र कर दिया गया है। अब दोस्तों आपको बताते हैं किस राज्य में pension को फ़िलहाल यानी कि करंटली में ट्रांसफ़र किया जा रहा है। तो दोस्तों हम बात करें यहाँ पर यूपी सरकार की। यूपी सरकार द्वारा फ़िलहाल pension को ट्रांसफ़र किया जा रहा है, ये लाभ पेंशन धारकों को दिया जा रहा है। उत्तर प्रदेश राज्य में दिव्यांग विधवा वृद्धावस्था, इन तीनों पेंशन धारकों को एक हज़ार रुपये प्रति महीने के हिसाब से तीन महीने किस दिन की तीन हज़ार रुपये हो जाती है, तो उन्हें यह लाभ अब जुलाई, अगस्त और सितंबर इन तीन महीनों का दिया जा रहा है। pension राशि बैंक खाते में ट्रांसफ़र की जा रही है। अब दोस्तों बात आती है कुष्ठ अवस्था पेंशन धारकों की। दोस्तों ऐसे पेंशन धारकों को उत्तर प्रदेश राज्य में तीन हज़ार रुपये प्रति महीना दिए जाते हैं। जी हाँ दोस्तों, आप बिल्कुल सही सुन रहे हैं। कुष्ठ रोग से जो पीड़ित हैं उनकी pension बनी हुई है, तो ऐसे पेंशन धारकों को तीन हज़ार रुपये प्रति माह उत्तर प्रदेश राज्य सरकार द्वारा दिए जाते हैं। यहाँ पर देखिए दोस्तों, जिसका इस तरह का एक फॉर्म होता है, यहाँ पर आपका सबसे पहला होता है, यहाँ पर आपकी एक्सेप्ट की जाती है फॉर्म। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर यहाँ पर आप देख सकते हैं इस कॉलम में आपका लिखा मिलेगा पी एफ एम एस, ये आपका वैलिडेशन यहाँ पर एक्सेप्ट होना चाहिए। जिसका एक्सेप्ट नहीं है उनको pension नहीं दी गई है। तो दोस्तों फ़िलहाल जो pension ट्रांसफ़र की जा रही है, जिनका पी एफ एम एस एक्सेप्ट है, उनके नाम में स्पेलिंग्स में मात्राओं में कोई भी गलतियां नहीं है। इसके बाद बैंक विवरण का एक कॉलम आ जाता है। यहाँ पर जिन व्यक्तियों का अकाउंट नंबर बिल्कुल सही है, I F S C code में कोई भी गलतियाँ नहीं है और जिन्होंने अपना ई के वाई सी का कार्य पूरा करा लिया है, तो इस बार इन्हीं पेंशन धारकों को pension दी जा रही है। यानी कि आप ये कह सकते हैं अधिकारियों द्वारा जो समाज कल्याण विभाग में अधिकारी बैठे हैं उनके दौरान जांच के दौरान आपके जब एप्लीकेशन फॉर्म की जांच की गई है, यदि आपके आवेदन फॉर्म में कोई गलतियां नहीं है तो आपको pension का लाभ दिया जा रहा है। यह कहना अधिकारियों द्वारा का है। यदि आपके आवेदन फॉर्म में कोई गलतियां नहीं है तो आपको pension को रोक लिया गया है, आपके बैंक खाते pension को ट्रांसफ़र नहीं किया गया है। तो दोस्तों जिसके आवेदन फॉर्म में कोई भी गलतियां नहीं है उनका पीएमएस भी सही है, अकाउंट नंबर भी सही है, आईएफएससी कोड भी सही है, उनके नाम में स्पेलिंग्स में मात्राओं में कोई भी गलती नहीं है और उन्होंने अपना ई के वाई सी का कार्य भी पूरा करा लिया है, तो ऐसे बैंक खातों में उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा pension के तीन तीन हज़ार रुपये का लाभ दिया जा रहा है। ये राशि बैंक खाते में ट्रांसफ़र की जा रही है। यदि आपकी भी ये गलती सभी सही है, कोई भी गलती आपके आवेदन फॉर्म में नहीं है, तो आपको 101% pension का लाभ दिया जाएगा। बस आपको कुछ थोड़ा सा इंतज़ार यहाँ पर करना होगा, क्योंकि उत्तर प्रदेश सरकार, मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ की सरकार ने 13 अक्टूबर से pension को ट्रांसफ़र करना प्रारंभ कर दिया है और यह लाभ pension का 31 अक्टूबर 2022 तक सभी पेंशन धारकों को दिया जाएगा। आप यह भी कह सकते हैं कि दीपावली के अवसर पर यह pension का लाभ, ये pension का तोहफा पेंशन धारकों को दिया जा रहा है। यदि जानकारी को लेकर आपके मन में कोई सवाल है, कोई डाउट है, पूछना चाहते हैं, नीचे कमेंट बॉक्स में जाकर पूछ सकते हैं, सभी सवालों का जवाब आपको दे दिया जाएगा। और यदि आपको हमारी दी हुई जानकारी पसंद आई तो वीडियो को जरूर लाइक कर दीजिएगा। आपके एक लाइक से हमें बहुत ज़्यादा मोटिवेट मिलता है। लास्ट में निवेदन यही करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब और साथ ही बेल आइकन के बटन को प्रेस करना ना भूलें। अब हम आपसे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और नई जानकारी के साथ। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।